हेलो दोस्तों, welcome to my channel. Laundry business के इस नए एपिसोड में आपका स्वागत है और मैं आज आपको एक ऐसे इरिटेटिंग प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में मार्केट में कोई मशीनरी ख़ासतौर से नहीं मिलती है तथा ये लगभग हर घर में या हर laundry बिजनेस में यह समस्याएँ फेस करने को मिलती हैं। वो समस्या ये है कि जैसे ही आप वॉशिंग मशीन में या घर में डार्क कपड़े वाइट कपड़े गलती से एक साथ डाल देते हैं तो वाइट कपड़ों के कुछ रेशे आपके डार्क कपड़ों पे लग जाते हैं तथा ये रेशे इतने ज़िद्दी होते हैं कि आसानी से निकलते नहीं हैं। तथा आश्चर्य की बात यह है कि जब ये कपड़े सूखते हैं तब आपको पता चलता है कि अरे इस कपड़े पे रेशे कहाँ से आ गए। तथा आप सिचुएशन ये हो जाती है कि आप कस्टमर को ये कपड़े डायरेक्टली दे नहीं सकते हैं क्योंकि जैसे ही वो कस्टमर देखेगा वो बुरी तरह से इरिटेट हो जाएगा। तथा एक छोटा बच्चा भी अगर इस तरह के कपड़ा देखेगा तो पहनना नहीं चाहेगा कि इस कप ये कपड़ा ख़राब है। और laundry बिजनेस में मैंने अपने अनुभव से ये देखा है कि कई बार आ, कस्टमर ऐसे कपड़े जो घर में धुले होते हैं उसको दूर करने के लिए laundry शॉप पे ले आते हैं कि भैया मेरे कपड़े में ये कुछ पता नहीं क्या लग गया या मेरा कपड़ा ख़राब हो गया, इसको ठीक करो। और इसको दूर करने के लिए केवल पाँच मिनट का समय लगता है। तो चलिए मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे आप दूर कर सकते हैं। तथा एक रिक्वेस्ट ये है कि आप अगर laundry बिजनेस में हैं या हाउस होल्ड घर के कपड़े में धुलने में तमाम तरह की परेशानियाँ आती हैं, अगर आप इस चैनल पे बने रहेंगे तो उन सब समस्याओं का सोल्यूशन आप इस चैनल पे पा सकते हैं। तो मेरा रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कपड़ों से वाइट रेशे या Lint कैसे दूर करते हैं। हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक शर्ट है जो किसी कस्टमर का आया हुआ है कि इस कपड़े में रेशे लग गए हैं, इसको कैसे दूर करें। इस कस्टमर ने इस कपड़े को चार से पाँच बार घर में वॉश कर दिया है लेकिन ये रेशे नहीं गए हैं। तो मुझे इसको वॉश नहीं करना है, केवल मुझे इसका ये रेशे निकालने हैं और इसी के लिए मेरे पास ये कपड़ा आया हुआ है। तो इसको मैं कैसे निकालूंगा ये मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि लाइन से आप देख पा रहे होंगे अगर, तो ये देखिए कैसे कि इसमें वाइट वाइट रेशे इसमें आए हुए हैं। और चूँकि ये रिकॉर्ड हो रहा है तो हो सकता है उतना साफ़ ना हो, लेकिन आप समझ पाएंगे ये प्रॉब्लम क्या है। तो इसको दूर करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक Cello tape, brown cello tape चाहिए, क्योंकि इसमें गमी की मात्रा ज़्यादा होती है। आपको करना कुछ नहीं है, आप ये टेप लीजिए और इसको थोड़ा सा खोलिए, जैसे कुछ आवाज़ आती है कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको खोल सकते हैं ऐसे। अब उतना खोलिए जैसे कि इसको आप रिवर्स रूप में वापस आप इसको इसी टेप पे लपेट दें। आप चाहें तो इसको कहीं और भी किसी बड़े रोलर पे भी लपेट सकते हैं, लेकिन बेहतर रहेगा कि आप इसके ऊपर लपेटेंगे तो आपको रोल करने में आसानी हो जाएगी और बड़े आसानी से आप इसको कर पाएंगे। जैसे कि मैंने ये ये मैंने इसके ऊपर रोल कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब करना क्या है, अब इसके बीच में आप ऐसे अपने उंगली में इसको पहन लीजिए, जो तरीके से कर सकते हैं तो। और आप यहाँ देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप ये रेशे देख रहे हैं, आपको यहाँ पे लगाना है और इसको रोल करना है इस पर। आप देख पा रहे होंगे, आपको इसको कपड़े को बस ऐसे रोल करते जाएंगे तो और ये रेशे इस सेलो टेप में चिपकता जाएगा। बार बार एक एक लाइन से आपको करना है कि दिखता जाए आपको। और इस बात की तनिक भी चिंता मत करिए कि आपके कपड़े में गम लगेगा, एकदम गम, इसका गम जो है आपके कपड़े पे एकदम नहीं आएगा, क्योंकि इसकी जो गमिंग पावर है वह कपड़े में जो रेशे हैं उसको चिपका रहा है और आपके कपड़े पे थोड़ा भी गम नहीं लगेगा और कपड़ा आपका पूरी तरह से एकदम फिनिश हो जाएगा, जैसे पता ही नहीं चलेगा कि इस पर कभी रेशे लगे हुए थे। आप देख सकते हैं, जैसे आप यहाँ देखिए, अभी आपको इसमें दिख जाएगा, लेकिन मैं जैसे ही ये टेप को रोल करूँगा, आराम से धीरे धीरे रोल करना है, देखिए ये आराम से इस पर आ जाएगा। आप देख पा रहे होंगे ये एकदम क्लीन हो गया। मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि कैसे करना कर रहे हैं। अब आप देखिए, और ये देखिए, दोनों में आप फ़र्क देख सकते हैं। इस पे रेशे हैं और इस पे रेशे हट गए हैं। अब जैसे एक बार और मैं आपको दिखा देता हूँ। अब जैसे मैंने नया कहीं पर शर्ट का ही एक पार्ट लिया, आप ये देखिए, आप ध्यान से देखेंगे इस टेप को तो आपको दिखेगा कि जो सारे रेशे हैं ये इस टेप पे चिपक गए हैं। और उसके बाद से आपका जब ये काम हो जाए तो इसको निकाल के आप, आप देखिए सारे रेशे इस पे चिपक गए हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए लाभदायक होगा और आप आसानी से अपने बिजनेस में इस तरह की समस्याएं अगर आ रही हैं तो आपको दूर कर पाएंगे। सो तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।